अनुपमा के आगामी एपिसोड में दर्शक एक दिलचस्प मोड़ की उम्मीद कर सकते हैं। ऐसा लगता है कि वनराज आधी रात को अनुपमा से मिलने आता है, जहाँ अनुपमा को चिंता होती है कि घर में सब ठीक है या नहीं। जब वनराज अनुपमा से अपने पिछले धोखे और विश्वासघात के बारे में बात करता है, जब वनराज ने अनुपमा को कई बार धोखा दिया था। इसके अलावा उसने अनुपमा के साथ बहुत अशिष्ट और दयनीय व्यवहार किया। वनराज बुरे समय को याद करता है क्योंकि जो कुछ भी होता है, वह पूरा होता है और अब वनराज को अपने जीवन में सभी आघात सहने होंगे। इस प्रकार वनराज अनुपमा से मदद माँगता है कि जीवन में तनाव और धोखे को कैसे संभालना है और उससे कैसे गुजरना है। अनुपमा ने अनुज के सामने सच्चाई उजागर करने पर ज़ोर दिया। अनुज वनराज को गेट से निकलते हुए देखता है और उसे संदेह होता है कि वनराज और अनुपमा के बीच क्या गड़बड़ है।